कुछ अच्छा देखने की तलाश में पता नहीं कितने ही वाहियात कंटेंट से गुजरना पड़ जाता है। तो आज के हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं Hierarchy Web Series के बारे में, जो एक Korean Web Series है। इसे नेटफ्लिक्स पर रिलीज किया गया है और इसके अंदर सात एपिसोड है। हर एपिसोड की जो लेंथ है वो तकरीबन एक घंटे के आसपास है। कुछ एक एपिसोड शायद आपको एक घंटे से ज्यादा को देखने को मिल जाएंगे। तो यानी आपको इस सीरीज को कंप्लीट करना है तो आपको सात घंटे देने पड़ेंगे। सात घंटे तक आपके सर में दर्द हो जाएगा। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, अभी आएंगे उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल तो इसकी कहानी की हम बात कर लेते हैं। तो कोरिया के अंदर एक ऐसा स्कूल दिखाया गया है जहां पर अमीरों के बच्चे पढ़ते हैं और ये जो स्कूल है वो अमीरों ने ही बसाया होता है। और भाई साहब एक अलग ही लेवल की अमीरी दिखाई गई है। सत्रह साल के अठारह साल के जो बच्चे हैं वो जी वैगन लेके आ रहे हैं, रोल्स रॉय लेके आ रहे हैं, बुगाटी लेके आ रहे हैं, मतलब हाई लेवल की जो गाड़ियां होती हैं वो स्कूल में लेके आते हैं। तो यहाँ पर एक जो स्कूल के अंदर स्कॉलरशिप वाले बच्चे भी दिखाए जाते हैं जो फीस नहीं देते लेकिन अपनी टैलेंट के दम पर जो है वो स्कूल के अंदर आए होते हैं। तो यहाँ पर एक क्लास डिफरेंस दिखाया जाता है कि जो अमीर बच्चे हैं वो स्कॉलरशिप वाले बच्चों के साथ कैसे दुर्व्यवहार करते हैं, उनके साथ गुलामों जैसा व्यवहार करते हैं, जिसके चलते यहाँ पर कुछ डार्क सीक्रेट भी हमारे सामने आते हैं। जो बहुत ज्यादा अमीर बच्चे हैं उनके अलग ही डार्क सीक्रेट हैं। तो ऐसे ही एक बच्चा जिसका नाम कांगो होता है वो स्कॉलरशिप के माध्यम से स्कूल में आता है और इसका एक सीक्रेट, एक मिशन है। वो क्या मिशन है, क्या ये स्कूल की जो असलियत है वो लोगों के सामने लाना चाहता है, इन तमाम सवालों के जवाब जो है आपको जब ये सीरीज देखोगे तभी पता चलेगा। अब बात करते हैं इस सीरीज में क्या अच्छा है और क्या कमी है। कमी तो क्या कहूँ, इसके अंदर क्या बुराइयां हैं उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल तो इसमें जो अच्छी अच्छी बातें हैं उसको हम बात कर लेते हैं। तो जो सबसे अच्छी बात मुझे लगी, मेरे पर्सनली पर्सनल पर्सनल जो मुझे पर्सनली सबसे अच्छी बात लगी वो भाई साहब इसके सात एपिसोड, मतलब आप Korean Web Series ज्यादातर देखेंगे उसके अंदर सोलह सोलह एपिसोड देखने को मिलते हैं और हर एपिसोड एक एक घंटे का देखने को मिल जाता है। तो भाई साहब ऐसा इसमें नहीं है, इसमें सात घंटे से ही आपका पीछा छूट जाएगा। दूसरी इसके अंदर जो अच्छी चीज लगी, हाई लेवल का बजट है इसके अंदर, बहुत अमीरी दिखाई गई है, वो देखकर काफी ज्यादा सुंदर सुंदर चीजें आपको देखने को मिलेंगी, वो बहुत अच्छी चीज लगेगी। फर्स्ट उसके बाद आपको फर्स्ट एपिसोड ही जो है वो अच्छा लगेगा क्योंकि एक ऑब्वियसली यार कहानी डेवलप होती है तो एक इंटरेस्ट बनता है यार इसके अंदर क्या कहानी देखने को मिलने वाली है। फर्स्ट एपिसोड के बाद बस मैं कह सकता हूं कि यहीं तक इसके अंदर जो सीरीज के अंदर है वही अच्छा है। उसके बाद इसके अंदर कमियां ही कमियां शुरू हो जाती हैं। इसकी जो कहानी है इस सीरीज की पूरी की पूरी की कहानी में बात करूं तो भाई साहब डल है, एकदम बोरियत है, कोई मजा नहीं आता, कोई इसके साथ आप कनेक्ट फील नहीं करोगे, बस बोर हो जाओगे आप इस सीरीज को जब एक एपिसोड देखने के बाद। इसके दो या तीन एपिसोड समझ लो कि हाँ, उसके बाद तो आपको ऐसा मन करेगा यार कहानी जो है वो जल्दी जल्दी आगे बढ़ाई जाए। यार आपको इसमें देखने को क्या मिल रहा है, रैगिंग के ऊपर इसमें बात करें तो भाई साहब एक बहुत बकवास तरीके से रैगिंग दिखाई गई है, कोई उसके ऊपर फोकस किया ही नहीं गया, बस दो थप्पड़ मार दिए सीनियर ने जूनियर को, बस होगी रैगिंग, उसे रैगिंग कहोगे यार तुम लोग, इसके ऊपर इतनी आपने पैसा लगा रखा है, इस तरीके की रैगिंग के ऊपर पैसा लगा रहे हो यार, इतनी वाहियात तरीके से उस चीज को दिखाया गया। फिर उसके बाद इसमें निब्बा निब्बियों की लव Drama दिखाया गया, मैं उससे प्यार करती हूँ, मैं उससे प्यार नहीं करती हूँ, वो मुझसे प्यार करता है, वो मुझसे प्यार नहीं करता है। अरे वो जो दो अमीरों के बच्चे दिखा रहे हो, उनके बीच का जो रिलेशनशिप दिखा रहे हो, उसका कोई पॉइंट बनता है, कोई लॉजिक बनता है, इमोशनलेस वो प्यार होता है यार, हम वो क्यों देखें यार, कोई सेंस बनता है उस चीज का, क्यों दिखा रहे हो वो सब चीजें। इसके अलावा जो कांगो नाम का जो करेक्टर होता है जिसको स्टार्टिंग में इंट्रोड्यूस करते हैं, यानी फर्स्ट एपिसोड में जब आता है, जिस तरीके की उसकी एंट्री दिखाते हैं तो लगता है कि यार पता नहीं कि, किस लेवल का ये रिवेंज ले लेगा, इसके क्या ही सीक्रेट होंगे। लेकिन नहीं यार, वो इतना वीक उसकी राइटिंग है, ऐसा समझो कोई कमजोर बच्चा है जिसको टॉर्चर किया जा रहा था, अब उस कमजोर बच्चे को बचाने के लिए उससे भी ज्यादा कमजोर बच्चा आ गया। वाह यार कमाल है, कहां कहां से यार क्या भांग पी के ये स्क्रिप्ट लिखी थी क्या इसकी। नो डाउट ये सीरीज अच्छी हो सकती थी, जिस तरीके का रिवेंज स्टार्टिंग में देखने को मिल रहा था कि भाई साहब ये रिवेंज लेंगे यहाँ पर, तो वो उसके ऊपर अगर फोकस किया होता तो सीरीज अच्छी होती, कहानी के ऊपर थोड़ा बहुत फोकस किया होता तो बेटर सीरीज हो सकती थी। अब इसके अंदर जो डार्क मिस्ट्री, डार्क सीक्रेट की आप बात कर रहे हो उसके ऊपर फोकस किया होता डेफिनेटली सीरीज अच्छी हो सकती थी। ये वाहियात जो निब्बा निब्बियों के जो आपने जो प्यार मोहब्बत दिखा रखी है, पॉइंटलेस इमोशनलेस, वो चीजें हटाई होती डेफिनेटली सीरीज अच्छी हो सकती थी। लेकिन नहीं, ये सब चीजें तो है ही नहीं इस सीरीज में। मेरी तरफ से तो देखो इस सीरीज को मैं देना चाहूंगा थ्री आउट ऑफ टेन। अगर आप लोगों ने सीरीज देखी है तो प्लीज कमेंट करना कि कैसी लगी, अगर नहीं देखी तो बहुत अच्छी बात है यार, आपके सात घंटे बच चुके हैं, आपके सर में दर्द नहीं हुआ, आपने ये वाहियात इसको देखकर आपको उल्टी आ जाएगी, आप इस चीज से बचे हुए हैं। इससे बेटर चीजें तो और भी आ चुकी हैं ओटीटी प्लेटफॉर्म पर, और नहीं भी देखनी है कोई चीज अच्छी बात है ना यार, पढ़ाई पे फोकस करो जैसे मैं कहता आ रहा हूं हर बार। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।